सो हलो एंड बिल्कम टू मैंटिव चैनल टेकर का अज मी चैनल में एक बार फिर से आपका सुवागत है तो चले सो आज की वीडियो में हम बात करने हैं बीबो के वाइब 35 फोन के हाइड आप सटिंग के बारे में हैं तो किसी भी अप को आप अपने फोन में हाइड कर सकते हो चाहे ओ और समों चाहे Facebook हो चाहे आपका Free Fire Game हो तो आप किसी भी अप को अपने home screen से आप अपने फोन में चिपा सकते हो तो एंड कैसे चिपाना है मैं आप लोग को इस वीडियो में पूरे फूल डीटेल में बताने वाला हूं तो वीडियो को एंड तक देखीगा स्कीप मत किजिएगा तो चलते हैं वीडियो को सुरू करते हैं इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक के लेना एंड इस्ट्राइम का हाइड ऐप सड़िंग के बारे में चाहिए आप कोई भी एअप को छिपाना चाहते हो चाहिए आपका यह अलबं हो चाहिए आपका यहां पे वर्टस भीज़़्। आपको फोन में एक यह setting देखने को मिल जाएगा security का security वाले setting की अंदर आपको click करना है जैसे आप click करते हो तो आपको यहाँ पे कुछ इस रीके का interface देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको मिल जागा privacy and apps का option यहां पर क्लिक करना है, यहां पर आपके फोन में पासवर्ट लगा लेना है, जो कि अगर आपके फोन में पहले से पासवर्ट लगा होगा, तो आपको यहां पर पासवर्ट को नहीं लगाना, अगर आपको फासवर्ट नहीं लगा है, तो आप यहां से पासवर्ट को चेंज Facebook हो गया and इस मैं इसे hide कर लेता हूँ अब यहां पर बात कर लेते हैं वर्सप की तो यहां पर मैं फिरिफायर गेम भी hide करने वाला हूँ and यहां पर हम वर्सप भी hide करने वाले हैं तो यहां पर हमारा वर्सप हो चुका वर्सप मैं यहां पर hide कर लिया एंड हम यहाँ पर free fire game को hide करेंगे तो free fire game हमारा कहाँ पर गया तो जैसी कि हम धूर लेते हैं यहाँ पर है यहाँ पर देख सकते हैं इन तिन आप को मैंने अपने phone में hide कर दिया है बीबो के वाई 35 फोन के setting से अब यहाँ से हम home screen पर आ जाते हैं और आप लोगो चल के दिखा देते हैं तो home screen के अंदर आपको फाहले free fire और यहाँ पर facebook अगरा देखनों को मिल जाते थे लेकिन यहाँ पर जब मैंने अपने phone में hide कर दिया है तो हमारे phone में यहाँ पर सिरी business वाला वार्सप दिखनों को मिल जाता है यहाँ पर जो हमारा वार्सप था यहाँ से हड़ चुका है और फिर facebook अंद यहाँ पर free fire था यह भी हड़ चुका है अब बात सवाल आती है यहाँ पर कि हम जो app को hide कर रखे हैं अपने phone में उसे कैसे हम use करेंगे तो आपको simple सी बात तो आपको अपने phone के setting के अंदर आ जाना है setting के अंदर आने के बाद आपको फिर से security वारे option पर क्लिक करना और आपको करना है privacy and app पे उसके बाद आपको यहाँ पर password डालना है और आपका face locks भी इसे unlock हो जाएगा अब यहाँ पर आपको view hidden apps का option मिल जागा यहाँ पर क्लिक करना है यहाँ पर आपका सभी application सोख हो जाते है Facebook and WhatsApp तो आपको facebook चलाना है तो यहाँ इसे facebook को use कर सकते हैं आपको अगर यहाँ पर व्रसप को यहाँ उच करना तो वर्सप ही उच कर सकते हैं तो इन्हें भी आप यहां से उच कर सकते हो, आपको यहां से cut करकर bag आ जाना है, आपको यहां पे hide रहेगा, नहीं आपका घर वाले पता लगा पाएंगे, नहीं आपका कोई दोस्त पता लगा पाएगा, तो आप इस तरीके से किसी भी app को छपास सकते हो, अगर आप चाहते ह इसे unhide करना, तो आपको अपने phone के setting के अंदर आना है, और आपको फिर से security वाले option पे click करना है, security वाले option पे click करने के बाद आपको क्या करना है, privacy वाले option पे click करना है, जहां पे आपको privacy and app का option देखने मिल जागा, यहां पे click करने के बाद आपको क्या करना है, hide app पे click करना ह इतना भी एप हाइड होगा यहां पर ओन होगा इन्हें आपको ओफ करते चले आना है अब जिन आपको अपने ओफ कर दिया है ओप आपका यहां पर अन हाइड हो चुका है यहां पर आपको दिखा देता हूं आप यहां पर देख सकते हैं मेरे फोन में अन हाइड हो चुका है तो यहाँ आप Facebook हो गया, फीरिफायर हो गया, एंड वरसब हो गया तो इन्हें आप अपने फोन में Unheight करके Euch कर सकते हो फानलि इस तरीके से आप किसी भी ऐप को अपने व्यवो के बीवो के वाई पैंतिस फोन में आप एनेबल करके and हाइड कर सकते हो तो मैंने आप लोग को इन सभी सेटिंग के बारे में बता दिया किसी भी आप को अपने फूर में छिपा सकते हो एंड यूज कर सकते हो तो चलिए दोसों आप लोग को समझ में आग्या होगा तो चलिए आज के लिए तहीं आज उपकर हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो चैनल को सक्सराइब करके बेल आगएन को दबाके एंड प्रेस करें ना तकि हर एक वीडियो का नटोफ केसं सब सब पहले आप तक पहु